Hello Everyone, आज की इस वीडियो में हम Ancient Society का Latest exam pattern discuss करेंगे और देखेंगे कि कौन सी यूनिट की कितनी ज़्यादा वेटेज है। ये पेपर रेगुलर वाले बच्चों का ऑलरेडी हो गया है, एस वाले बच्चों का अभी नहीं हुआ है। तो हम डिस्कस करेंगे कि रेगुलर वाले बच्चों का पैटर्न किस टाइप का आया था। तो पेपर आपका नब्बे नंबर का आएगा दोस्त, ये आपको मालूम ही है, और टोटल आठ क्वेश्चंस होंगे जिसमें से आपको चार करने होंगे। हर एक क्वेश्चन की इक्वल वेटेज रहेगी, यानी कि नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन करने हैं, तो ऑन एन एवरेज बाईस से तेईस नंबर का एक क्वेश्चन आप लोगों का रहेगा, ठीक है। और आपको सारे ही क्वेश्चन या तो इंग्लिश में करना है या हिंदी में करना है, इररिस्पेक्टिव ऑफ your medium. यानी कि अगर आप इंग्लिश मीडियम में हो तो पूरा पेपर आप हिंदी में भी कर सकते हो, या फिर आप हिंदी मीडियम में हो तो पूरा पेपर आप इंग्लिश में भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हम रीड करते हैं question one by one. How difference how different sources help in understanding of a world civilization. विभिन्न स्रोत किस प्रकार विश्व सभ्यताओं को समझने में मदद करते हैं। What do you understand by the term bronze age? Bronze age से आप क्या समझते हो, यानी कि ऐसा टाइम जब पहली बार मेटल यूज़ हुआ था, तो उससे आप क्या समझते हो। Discuss its significance in context to the emergence of civilization. कांस्य युग शब्द से आप क्या समझते हैं, सभ्यता के उद्भव के संदर्भ में इसके महत्व की चर्चा करें। थर्ड क्वेश्चन है, highlight the importance of craft production and trade in the Harappan Chinese Shang civilization. Harappan चीनी सभ्यताओं में शल्य उत्पादन एवं व्यापार के महत्व पर प्रकाश डालिए। इसके बाद है describe the society and religion of the bronze age civilization of Harappan China. कांस्य युगीन सभ्यताओं हड़प्पा चीनी शंग के समाज और धर्म का वर्णन कीजिए। इसके बाद है examine the various factors leading to the emergence of bronze age civilization in Mesopotamia up to Akkadian empire Egypt old kingdom. कांस्य युगीन सभ्यताओं में मेसोपोटामिया अक्कादी साम्राज्य तक मिस्र पुराना साम्राज्य के उदय के विभिन्न कारकों की कारकों का परीक्षण कीजिए। इसके बाद है analyse the nature of economy and state formation with reference to bronze age bronze age civilization of Mesopotamia up to the Akkadian empire Egypt old kingdom. इसके बाद हमारा सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, discuss the political and economic development in bronze age civilization of Minoan Mycenaean. Minoan Mycenaean की कांस्य युगीन सभ्यताओं में राजनीतिक और आर्थिक विकास पर चर्चा करें। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, किन्हीं दो पर आपको शॉर्ट नोट लिखना है। Archaeology, urban revolution, religion in Mesopotamia, Egypt और माइनोअन और माइसीनियन आर्ट पर आपको इन चारों में से किन्हीं दो पर शॉर्ट नोट लिखना है।
इसके अगर हम सिलेबस पे बात करें दोस्तों तो क्वेश्चन नंबर वन हम देख सकते हैं यहाँ पे सोर्सेज से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया कि सोर्सेज कहाँ से पता चलते हैं। और यहाँ पे अर्बन रिवोल्यूशन के ऊपर शॉर्ट नोट आया हुआ है, ब्रॉन्ज एज के ऊपर बताया गया है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर टू के अंदर भी चाइनीज़ जो सिविलाइजेशन है उस पर नोट आए हुए हैं, दो क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर भी जो मेसोपोटामिया वाला है इसके भी दो क्वेश्चन आए हुए हैं, इकोनॉमिक कल्चर वाला भी। और यूनिट फोर के अंदर अगर हम बात करें तो एक क्वेश्चन आप लोगों का फुल फ्लेज आया है और एक शॉर्ट नोट में आया है। तो ऑन एन एवरेज आप लोगों की चार यूनिट्स हैं, चारों ही यूनिट्स को मैं कह सकता हूँ कि यूनिट वन से लेकर तीन तक तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूनिट फोर सबसे कम वेटेज में दे सकता हूँ, क्योंकि यूनिट वन टू और थ्री आप कर लोगे आराम से तो पूरा पेपर आप इजीली अटैम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, इक्वल इक्वल वेटेज है और लीस्ट वेटेज हम लोग देना चाहेंगे यूनिट फोर को। यूनिट फोर में एक फुल फ्लेज क्वेश्चन आ सकता है और एक शॉर्ट नोट में आ सकता है। बाकी यूनिट वन में हमने देखा गया है कि दो फुल फ्लेज क्वेश्चन और एक शॉर्ट नोट आ गया। यूनिट टू में भी हमने देखा दो फुल फ्लेज क्वेश्चन आ गए। यूनिट थ्री में भी हमने देखा दो फुल फ्लेज क्वेश्चन आ गए। ठीक है, और बाकी यूनिट फोर में एक फुल फ्लेज और एक शॉर्ट नोट में। तो इन तीनों की वेटेज लगभग लगभग इक्वल ही है। तो आप तीनों unit first three unit properly करके चले जाओगे पेपर में, आप ईजिली पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.